नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि how to stay motivated for examinations. Examinations बिल्कुल हमारे सर पे आ चुके हैं। एक महीने का टाइम, डेढ़ महीने का टाइम मुश्किल से किसी भी स्टूडेंट के लिए, चाहे वो टेंथ बोर्ड वाला हो, ट्वेल्थ बोर्ड वाला हो, या फिर तुम्हारे नॉर्मल स्कूल के एग्जामिनेशन चल रहे हो, सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा करीब आ चुकी है। और ऐसे में बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम motivation बना के रखें। होता क्या है कि दो दिन अगर हमारी motivation आ भी गई कि भाई चलो एग्ज़ाम में पढ़ लेंगे, तो दो दिन पढ़ाई हो जाती है। तीसरे दिन भाई वही बेड पे पड़े हुए हैं, सोच रहे कि भाई छः बजेगा तो पढ़ने जाएंगे, सात बजेगा तो पढ़ने जाएंगे, और ऐसे में पूरा दिन पास हो जाता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि किस तरीके से motivation बनाए रखें, और अगर तुम्हारी एग्जामिनेशन नहीं भी है दोस्त, तो किस तरीके से रेगुलरली स्टडी करते रहे। बहुत इंपॉर्टेंट आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ, तो एंड तक बने रहो मेरे साथ। दोस्तों होता क्या है कि जब हमारा एग्जामिनेशन कल है, मान लो तुम्हारा एग्जामिनेशन अगले दिन है, तो यार उस दिन तुम्हें motivation की ज़रूरत नहीं पड़ती। उस दिन तुम नहीं आओगे यूट्यूब पे कि भाई पढ़ना कैसे है, भाई एग्ज़ाम से पहले कैसे पढ़े, उस दिन नहीं होता। हाँ, एक हफ्ते पहले तुम ये चीज़ें देख रहे होगे, लेकिन एग्ज़ाम से एक दिन पहले भाई तुमसे ज़्यादा motivation दुनिया में किसी के पास नहीं होता। और ये चीज़ रियलिटी है, तुम भी जानते हो। और तुम्हें ये भी पता है कि वो जो डेडिकेशन तुम्हारा एक दिन पहले होता है, अगर वो दो महीने पहले से भी हो जाए तो तुम अपने क्लास में टॉप मार रहे होगे। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ कि किस तरीके से इस चीज़ को मेंटेन करके रखें। तो दोस्त यार एट the end वही बात है कि motivation तुम्हारे अंदर से आती है। मैं इस वीडियो के थ्रू तुम्हें मोटिवेट कर दूंगा, दस मिनट का motivation होगा भाई। तुम पढ़ने बैठ जाओगे, दो तीन घंटे अच्छे पढ़ाई कर लोगे, लेकिन उसके बाद पूरा दिन तुम पढ़ रहे होगे कि नहीं, पूरा महीने तुम पढ़ रहे होगे कि नहीं, और तुम्हारे एग्जामिनेशन टाइम तक तुम पढ़ रहे होगे या नहीं, ये चीज़ सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे ऊपर डिपेंड करती है। ये motivation दस पंद्रह मिनट का रहने वाला है। तुम्हारा एक स्टडी सेशन, तुम्हारा एक स्टडी सेशन ज़रूर चल जाएगा, लेकिन उससे ज़्यादा कतई नहीं चल सकता। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो motivation किस तरीके से बनाए रखे। भैया ये तो हमें भी मालूम है, जितना चीज़ें अभी बताई, अब ये बताओ कि बना के कैसे रखना है। तो बहुत सिंपल सी बात है कि अपने आप को कहो कि यार दो महीने हैं मेरे पास, डेढ़ महीने हैं, इनफैक्ट उतना भी टाइम नहीं है मेरे पास। अगर मैं ये टाइम अपना बेस्ट देता हूँ तो जो मेरा रिजल्ट होगा वो बेस्ट होगा। मेरे पेरेंट्स के चेहरे पर खुशी होगी जो यार मैं देखना चाहता हूँ। फिर भाई दस दिन हम सोएंगे, फिर एग्ज़ाम के बाद जो दस दिन की छुट्टी मिलती है हम आराम से ले सोएंगे, कोई पढ़ाई नहीं, कोई बात नहीं, लेकिन यार ये दो महीने तो पढ़ ले। और दोस्त रिसेंटली जो मैंने बहुत एक बेहतरीन लाइन सुनी है कि जो लाइन तुम्हें ज़िंदगी में सबसे ज़्यादा हर्ट करने वाली है, वो लाइन ये है कि मैं कर सकता था। तो भाई जब तक तुम्हारे पास टाइम है, मोटिवेटेड रहो, अपनी दीवार के आगे चिपका लो कि भाई मेरा ये गोल है। और मैं सच बताऊँ ये चीज़ बहुत काम करती है। मैं भी अपने क्लास एट्थ में बहुत मोटिवेटेड था कि भाई मुझे नाइन्टी फाइव परसेंटेज लाना है, इनफैक्ट नाइन्टी सिक्स परसेंटेज लाना है। और मैंने हर जगह लिख दिया, अपने घर में चार पेपर्स चिपका दिए कि भाई मुझे नाइन्टी सिक्स परसेंटेज लाना है। हर जगह बता दिया, दोस्तों को बता दिया, सबको बता दिया।
एट द एंड यार मेरे परसेंटेज कुछ 95.3 परसेंटेज थे, बट यार मैं सच बताऊँ तो हर जगह वो लिखने का फ़ायदा ज़रूर होता है। तो आज के डेट में डिसाइड कर लो कि मुझे कितना लाना है, और अगर तुम्हें 90 चाहिए तो दुनिया में जाके बोल दो कि भाई मुझे 98 परसेंटेज लाना है, ताकि जब तुम नहीं पढ़ रहे हो तो तुम्हारे पेरेंट्स, तुम्हारे दोस्त सब तुम्हें आकर टोके क्या तू तो बोल रहा था 98 परसेंट लाना है तो पढ़ाई तो कर नहीं रहा। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये चीज़ें करो। और एट द एंड यार मैं वही चीज़ें कहूँगा कि अगर आज तुम नहीं पढ़ रहे हो तो बिलीव मी दो महीने बाद तुम ही पछता रहे होगे, और ज़िंदगी भर पछताने से अच्छा है कि यार थोड़ा कर ले। वो कहते हैं ना कि हमें सफलता मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, मगर हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। तो दोस्त एक कोशिश तो करते हैं यार, तुमने साल भर पढ़ा नहीं पढ़ा ये सारी चीज़ें पीछे छूट चुकी है। अभी से जितना टाइम है अगर तुम अपना बेस्ट देते हो तो आई कैन बेट यार कि हो सकता है तुम्हारे 98 परसेंटेज नहीं आए, कोई बात नहीं, लेकिन रिजल्ट के बाद तुम रिग्रेट नहीं कर रहे होगे और सिर्फ इस चीज़ के लिए पढ़ो। और दोस्तों अंत में तुम्हारे साथ वो दो लाइन शेयर करना चाहूँगा कि कौन कहता है आसमान में सुराग हो नहीं सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो।